नमस्कार, दैनंदिन पढ़ो पढ़ाओ में स्वागत है आपका। सच्चा वीर कभी आपत्तियों से नहीं घबराता, प्रलोभन उसे कर्तव्य पालन से विमुख नहीं कर सकते। उसका लक्ष्य उदार और उच्च होता है, उसका चरित्र अनुकरणीय होता है। अपने पवित्र उद्देश्य की प्राप्ति के लिए वह सदैव आत्मविश्वासी, कर्तव्यपरायण, स्वाभिमानी और धर्मनिष्ठ होता है। और चरित्र की इन्हीं खूबियों से परिपूर्ण वीरांगना थी Rani Laxmi Bai. भारतीय वसुंधरा को गौरवान्वित करने वाली झांसी की रानी वीरांगना लक्ष्मीबाई वास्तविक अर्थ में आदर्श वीरांगना थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झाँसी वाली रानी थी। बचपन से ही इन शब्दों को हम सुनते आए हैं। आइए जानें आज महारानी लक्ष्मीबाई के जन्म और जीवन के संघर्ष के बारे में। महारानी लक्ष्मीबाई का जन्म काशी में 19 नवंबर 1835 को हुआ था। इनके पिता मोरोपंत तांबे चिकनाजी अप्पा के आश्रित थे। इनकी माता का नाम भागीरथी बाई था। महारानी के पितामह बलवंत राव के बाजीराव पेशवा की सेना में सेना नायक होने के कारण मोरोपंत पर भी पेशवा की कृपा रहने लगी। लक्ष्मीबाई अपने बाल्यकाल में मनुबाई के नाम से जानी जाती थी। सन 1838 में गंगाधर राव को झांसी का राजा घोषित किया गया। गंगाधर राव की रानी का असमय देहावसान होने के चलते राजा विधुर थे। सन 1850 में मनुबाई अर्थात बाल्यकाल की Rani Laxmi Bai से उनका विवाह हुआ। सन अठारह सौ इक्यावन में उनको पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। राजा को पुत्र रत्न प्राप्त होने से झांसी के कोने-कोने में आनंद की लहर व्याप्त हो गई। हर घर में खुशियां मनाई जाने लगी। लेकिन इन खुशियों पर अचानक विराम लग गया जब चार माह पश्चात उस बालक का निधन हो गया। सारी झांसी में शोक का लहर व्याप्त हो गया। झांसी शोक सागर में निमग्न हो गई। राजा गंगाधर राव को इतना धक्का पहुंचा कि वे स्वस्थ ही नहीं हो सके और असमय ही 21 नवंबर अठारह सौ तिरपन को वे चल बसे। राजा गंगाधर राव के देहावसान के समय देश भर में ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार आरूढ़ हो चुकी थी। राजा गंगाधर राव ने अपने जीवन काल में ही अपने परिवार के बालक दामोदर राव को दत्तक पुत्र मान लिया था और उन्होंने इसकी विधिवत सूचना अंग्रेजी सरकार को भी दे दी थी। परंतु राजा की मृत्यु के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार ने दत्तक पुत्र को अस्वीकार कर दिया। अंग्रेजी हुकूमत ने दामोदर राव को दत्तक पुत्र मानने से न सिर्फ इनकार किया, वरन उन्हें आगे राजा की विरासत देने से भी पूर्णतः इनकार कर दिया। 27 फरवरी अठारह सौ चौवन को लॉर्ड डलहौजी ने गोद की नीति के अंतर्गत दत्तक पुत्र दामोदर राव की गोद अस्वीकृत कर दी।
और झांसी को अंग्रेजी राज्य में मिलाने की घोषणा कर दी। Rani Laxmi Bai को उसके राजनीतिक एजेंट ने इसकी सूचना दी। इस सूचना के मिलते ही रानी के मुख से अचानक ये वाक्य प्रस्फुटित हो गया, मैं अपनी झांसी नहीं दूंगी। 7 मार्च अट्ठारह सौ चौवन को झांसी पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया। झांसी की रानी ने अंग्रेजों का पेंशन अस्वीकार कर दिया और वे नगर के राजमहल में ही निवास करने लगी। अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ Rani Laxmi Bai के इस विरोध से ही भारत के प्रथम स्वाधीनता क्रांति का बीज प्रस्फुटित हुआ। हिंदुस्तान के आज़ादी की लड़ाई शुरुआत करने वाले महानायकों में अव्वल नाम जिन्होंने अंग्रेजी सत्ता को आंखें दिखाई, उनमें प्रमुख नाम Rani Laxmi Bai का लिया जाने लगा। अंग्रेजों की राज्य लिप्सा की नीति से उत्तरी भारत के नवाब और राजे महाराजे भी असंतुष्ट चल रहे थे और सभी में विद्रोह की भावना थी, लेकिन रानी के विद्रोह करते ही इन सभी में भी विद्रोह की भावना भड़क उठी। Rani Laxmi Bai ने इस अवसर को अपने लिए स्वर्ण का अवसर माना और क्रांति की ज्वालाओं को अधिक सुलगाया तथा अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने की योजना बनाई। Rani Laxmi Bai के साथ उस समय नवाब वाजिद अली शाह की बेगम हजरत महल, अंतिम मुगल सम्राट की बेगम जीनत महल, स्वयं मुगल सम्राट बहादुर शाह, नाना साहब के वकील अजीमुल्ला, शाहगढ़ के राजा, वानपुर के राजा मर्दन सिंह और तात्या टोपे आदि सभी सहयोग करने के लिए तत्पर हुए। महारानी के आह्वान पे ये सारे राजा इकट्ठे हुए और इसी के साथ भारत की जनता में भी विद्रोह की ज्वाला भड़क उठी। देश भर में सुसंगठित और सुदृढ़ रूप से क्रांति को कार्यान्वित करने की योजना बनाई जाने लगी। इसी क्रम में 31 मई अट्ठारह सौ सत्तावन की तिथि निश्चित की गई, लेकिन देश में इससे पूर्व ही क्रांति की ज्वाला भड़क उठी और 7 मई अट्ठारह सौ सत्तावन को मेरठ में तथा 4 जून अट्ठारह सौ सत्तावन को कानपुर में अचानक विद्रोह सुलग उठा। भीषण विप्लव हो गया। कानपुर तो 28 जून अट्ठारह सौ सत्तावन को पूर्ण स्वतंत्र हो गया। इस बात से खफा अंग्रेजों के कमांडर सर ह्यूरोज ने अपनी सेना को सुसंगठित कर विद्रोह दबाने का प्रयत्न किया। वे अपनी सेना के साथ सागर, गढ़कोटा, शाहगढ़, मदनपुर, मड़खेड़ा, वानपुर और ताल बेहट पर अधिकार कर लिया और इन सारे स्थलों पर उन्होंने नृशंसतापूर्वक अत्याचार किए। इसके साथ ही उन्होंने झांसी की ओर अपना कदम बढ़ाया और अपना मोर्चा कैमासन पहाड़ी के मैदान में पूर्व और दक्षिण के मध्य लगा लिया। कमांडर सर ह्यूरोज की गतिविधियों से Rani Laxmi Bai पहले से ही वाकिफ थी। वे पहले से ही सतर्क थीं। वानपुर के राजा मर्दन सिंह ने भी इस युद्ध की सूचना रानी को दिया और उनके आगमन की पूर्ण जानकारी उन्होंने रानी को बताई। 23 मार्च अट्ठारह सौ अंठावन को झांसी का ऐतिहासिक युद्ध आरंभ हुआ। इस युद्ध में कुशल तोपची गुलाम गौस खां ने रानी के आदेशों के अनुसार तोपों के लक्ष्य साधकर ऐसे गोले फेंके कि पहली बार में ही अंग्रेजी सेना के छक्के छूट गए। Rani Laxmi Bai ने उस दौर में 7 दिन वीरतापूर्वक झांसी की सुरक्षा की और अपनी छोटी सी सशस्त्र सेना से अंग्रेजों का बड़ी बहादुरी से मुकाबला किया।
रानी ने खुले रूप से शत्रु का सामना किया और युद्ध में अपनी वीरता का परिचय दिया। वे अकेले ही अपनी पीठ के पीछे बालक दामोदर राव को कसकर घोड़े पर सवार हो अंग्रेजों से युद्ध करती रही। बहुत दिन तक इस युद्ध का क्रम ऐसा ही चलता रहा, लेकिन बहुत ज़्यादा समय तक ऐसा चलना असंभव था। रानी को उनके सरदा, सरदारों ने समझाया और सरदारों का आग्रह मानकर रानी ने कालपी प्रस्थान कर दिया। वहां जाकर भी रानी शांत नहीं बैठी। उन्होंने नाना साहब और उनके योग्य सेनापति तात्या टोपे से संपर्क स्थापित किया और आपसी विचार विमर्श के साथ रानी ने अंग्रेजों के ऊपर फिर से आक्रमण कर दिया। रानी की वीरता और साहस का लोहा अंग्रेज मान गए, लेकिन उन्होंने रानी का पीछा नहीं छोड़ा। रानी भागती रही और अंग्रेज उसके पीछे लगे रहे। भागते भागते रानी का घोड़ा बुरी तरह घायल हो गया और अंत में वीर गति को प्राप्त हुआ, लेकिन रानी ने साहस नहीं छोड़ा और शौर्य का प्रदर्शन करते रही। कालपी में ही महारानी ने तात्या टोपे के साथ मिलकर आगे की रणनीति बनाई और अंत में नाना साहब, शाहगढ़ के राजा, वानपुर के राजा मर्दन सिंह आदि सभी ने रानी का साथ दिया। रानी ने ग्वालियर पर फिर से आक्रमण कर दिया और वहां के किले पर अधिकार कर लिया। ग्वालियर पर अधिकार करते ही विजयोल्लास का अवसर आ गया और लोग उत्साह में डूब गए। कई दिन तक उत्सव चलते रहा, लेकिन रानी इसके विरुद्ध थी। उस समय उनका मानना था कि यह समय विजय उत्सव का नहीं, वरन अपनी शक्ति को सुसंगठित कर आगे के कदम बढ़ाने का है। इधर दूसरी ओर सर ह्यूरोज अपनी सेना के साथ संपूर्ण शक्ति के साथ रानी का पीछा करते रहा। आखिरकार वह दिन भी आ गया जब उसने ग्वालियर के किला पर आक्रमण कर दिया। घमासान युद्ध छिड़ गया दोनों ओर से। इस युद्ध का परिणाम यह हुआ कि पूरी सेना को पछाड़कर सर ह्यूरोज ने ग्वालियर के किले पर कब्जा कर लिया। Rani Laxmi Bai इस युद्ध में पूरी कुशलता से अपने साहस का परिचय देते रहीं। 18 जून अठारह को ग्वालियर का अंतिम युद्ध हुआ और रानी ने अपनी सेना का कुशल नेतृत्व किया। यहीं पर वे घायल हो गई और अंततः वीर गति को प्राप्त हो गई। यह थी Rani Laxmi Bai की कहानी। यद्यपि यह इस संग्राम में Rani Laxmi Bai के जीवन की अंतिम आहुति थी, परंतु स्वतंत्रता के संग्राम में यह प्रथम महत्वपूर्ण आहुति मानी गई। यह थी Rani Laxmi Bai की कहानी, जो बुंदेले हर बोलों के मुंह से हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झाँसी वाली रानी।